दोस्तो आज हम इस वीडियो में अनबोक्सिंग करेंगे रियल्मी 2 के रेड कलर के वेरियन्ट की और जानेंगे इसके कुछ फीचर्स के बारे में तो दोस्तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में जल्दी से सुरू करते हैं वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल अजय टेक्नो एडवाइस को और बेल आइकोन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तों मेरे सामने है रियल मी 2 का बॉक्स जहां पर उपर है रियल मी की ब्रैंडिंग और बॉक्स के गर लेफ्ट साइड में हम देखते हैं राइट साइड में उपर कुछ भी नहीं है और नीचे की तरफ यहां पर है एक स्टीकर जहां हम पढ़ सकते हैं कि हमें इसके सिलिकोन कीस और दोस्तों है हम रिएर कैमरे की की बात करते हैं तो पीछे की तरफ तो पीछे की तरफ हमें मिलता है फौन में 13,2MP का कैमेरा और सेल्फी डियल मेख मराई बात करते हैं और दोस्तों नीचे की तरफ यहां पर एक और बॉक्स पे दिया गया है स्टीकर जहां पर इसका कलर लिखा हुआ है जो कि इस फॉन का कलर है डायमेंड रेड और यहां पर है रैम इसमें है 3GB रैम और 32GB रोम और साथ ही मैड इन इंडिया यहां पर लिखा हुआ है तो दोस्तों हम उपन कर लेते हैं बॉक्स को और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर और क्या क्या है यहां पर है दोस्तों इसके अंदर एक पेपर जहां पर उपर हमें मिलती है रियल्मी की ब्रैंडिंग और देखते हैं इसके अंदर क्या है इससे उपन कर लेते हैं यहां से साइड से तो दोस्तों यहां पर हमें मिलती है SIM Ejective Tool इसे हम फिलाल रख लेते हैं साइड में SIM TRIPEN करने के लिए और दोस्तों इसके अंदर देखते हैं क्या है तो इसके अंदर है यहां पर कुछ पेपर वर्क है यूजर गाइड वगयरा है और साथ में आपको मिलता है एक सिलिकॉन बैक कवर प्रोटेक्टिव बैक कवर इस फॉन के लिए जिसमें के फिंगर प्रिंट के लिए भी होल दिया गया है तो दोस्तो अभी हम विलहाल इसे रख देते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या-क्या है और दोस्तो यहां से मैं फॉन को पहले निकाल लेता हूं और भी फिलाल साइड में रख देता हूं और दोस्तो यहां बॉक्स के अंदर हमें मिलता है एक अडॉप्टर जिसके गर आउटपुट रेटिंग की बात करें तो यह है फाइव वाल्ल टू एमपेयर और दोस्तो इसके अंदर है माइक्रो यूएसबी डाटा केबल और दोस्तो इस बॉक्स में कुछ भी नहीं है तो फिलहाल मैं इसे वापिस रख देता हूं और अब हम देखते हैं दोस्तो फॉन के अंदर इसे हम कर देते हैं थोड़ा साइट और अब मैं ओपन करने वाला हूं फॉन को साइट से हम जो इसके उपर पॉलिथिंसी है इसे हम हटा लेते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं मेरे हाथ में इस वक्त रियल में टू रेड डामेंड रेड वैरियंट को इसके उपर आप देख सकते हैं डामेंड कटिंग दी गई है बैक साइड में जो कि आप देख सकते है काफी प्यार लग रहा है बहुत ही प्रीमियम लुक है दोस्तों इसकी साइट से भी पूरा रैड कलर है उपर की तरफ ब्लैक डिस्प्ले है पूरी तो मैं इसे कर लेता हूं बूट और तब तक हम देखते हैं दोस्तों फॉन के और कैस में बटन वगेरा देख लेते हैं दोस्तों हमें यहां पर फॉन के राइट साइड में मिलता है एक पावर लॉक अनलॉक बटन दोस्तों अगर हम उपर की तरफ देखते हैं तो उपर यहां पर कुछ भी नहीं है बिल्कु की तरफ यहां पर आप देख सकते हैं स्पीकर ग्रिल है उसके साथ आपको मिलता है चार्जिंग कनेक्टर माइक्रो फॉन और उसके साथ आपको मिलता है 3.5 mm का ओडियो जैक और अब हम देखते हैं फॉन की तरफ फॉन जो है वो ओपन हो तो आपको माटेत कra ऑगा नोक मेंसे पासवर्ड इसने मैंने लगा धिया था design और धु्यास कंवर्पórस intact को कि या कितना आप साथ है.. या स्ट है बॉप्न अब देख सकते हैं अब आपको यह कि यह उसकि लाभि किया काफी फास्ट है और दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी फेस अनलॉक की तो यहां पर यह अभी पहले हम इसे करते हैं अभी यह है लॉक और जैसे ही मैं इसके सामने लाता हूं अपना फेस तो दोस्तों लॉक और जैसी फेस सामने आता है अनलॉक लॉक इस发मने आया। अनलोक हम्हाँ जैसे अनलोक होता है तो हमें ऊपर की तरफ स्लाइट करना होता है। अनलोक और यह अनलोक. दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपका जो फेस है वो सामने आते ही डिरेक्ट जो लॉक है वो खुल जाए अगर तो उसके लिए आप सेटिंग में जाके इसमें सेटिंग कर सकते हैं आपको जाना है फिंकर प्रिंट पास फेस गोट के अंदर और यहाँ पर हम फेस के अंदर जाते है और directly जो है directly with your face तो मैं इसे करदेता हूँ enable और अब देखेंगे कि ये है lock और जासे ही मैं face सामने लेके आता हूँ ये होता है unlock lock और अभी ये है जासी face सामने आया unlock unlock चलते हैं दोस्तो सेटिंग में और देखें और क्या क्या है इस phone के अंदर चलते हैं about phone के अंदर device name उपर आप देख सकते हैं realme 2 color OS version है दोस्तों इसके अंदर 5.1 अगर हम android version की बात करते हैं तो आपको इसमें मिलता है 8.10 8.1.0 version android version है जो की है Oreo version हम इसे कर लेते हैं back और दोस्तों प्रसेसर की अगर हम बात करते हैं तो हमें इसके अंदर मिलता है कॉलकम का snapdragon 450 octa core ram की बात करते हैं दोस्तों तो ये 3GB वाला variant है device storage दोस्तों इसके अंदर मिलती है 32GB लेकिन अभी जो है इसके अंदर 21.3GB जो है वो अविलेबल है और दोस्तों के हम बात करते है android security page level की तो वो मिलता है कैसी आती है इसकी फिक दोस्तों कैमरा काफी अच्छा है जैसा कि ये 8MP आपको front पर मिलता है और पीछ आपको मिलता है 13MP प्लस 2MP का कैमरा और दोस्तों एक बार हम इसका जो sim ट्रहे से उपन करके देख लेते हैं कि हमें जो sim slot है उसके अंदर हम दो sim card के साथ एक memory card लगा सकते हैं या सिर्फ एक memory card और एक sim card लगा सकते हैं तो मैं इसे कर लेता हूँ open और sim slot में से मैंने ये निकाली sim tray sim tray भी दोस्तों पूरी जो है red color की ही है और आप यहाँ देख सकते हैं जो sim tray है इसमें आप दो micro sim लगा सकते हैं साथ ही आप इसमें लगा सकते हैं एक अपना memory card मैं इसे लगा देता हूँ फिलाल वापसी phone के अंदर दोस्तों realme 2 red color का जो यह variant है काफी premium है देखने में काफी premium है काफी अच्छा है काफी glossy है इसका back side जो है काफी glossy है fingerprint काफी easily इसके पीछे जो fingerprint है वो निशान पढ़ जाते हैं तो आपको इसके पीछे cover जो है वो use करना पड़ेगा तो मैं इसमें अभी फिलहाल जो हमें मिला था इसके अंदर सिलिकोन का back cover फिलहाल मैं उसे ही इसके पीछे लगा देता हूँ इसकी safety के लिए और देखते हैं कि कैसा लगता है यह यह है दोस्तों इसका back cover silicon cover जो की हमें मिला है company की तरफ से ही इसके साथ में जो की करेगा इसकी safety अब यह तो दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा यह फॉन के पर फिट हो गया है और पीछे से back cover काफी अच्छा लग रहा है पीछे से देखने में fingerprint sensor है दो camera है साथ में flash light है realme की phone के नीचे branding है वाल पेपर भी आप देख सकते हैं इसका जो है company ने जो default हमें मिला है उपर red color नीचे blue color जो की phone के साथ काफी match होता है दोस्तों मैं अमीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो काफी अच्छी लगी होगी अगर आपका कोई question है या कोई सुझाव है इस वीडियो के लिए तो आप हमें बता सकते हैं नीचे comment box में आप मुस्से कोई भी question पूश सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस हमारी इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए thanks for watching